पूजा पाथ हो गया आप चलो कुछ रिवाइज वगरा कर लेते हैं चलो सब ठीक है ठीक है हा मोनू तुने तयारी कर ले एक जाम की हा यार तयारी तो पूरी है लेकिन एक बार रिवाइज करना है वही करने आया हूँ आज यहां पर आज मैं पूरा रिवाइज कर लूँगा और समोखन तेरी तयारी कैसी है अरे मुझे को तुम लोगों ने अपने जैसा समझाय क्या पता है मैं कोश्चन पेपर से ही आंसर निकाल लेता हूँ और एक सीक्रेट मैं तुम सब को बताने जा रहा हूँ तब लोग ध्यान से सुनो मुझे पता लगा है ना जो आंसर सीट चेक करते हैं वो लोग यह नही देखते कि क्या लिखा है वो लोग इतना देखते हैं कि कितना ज्यादा लिखा है और मैं बता दूँ वो लोग एक पेज का दो नंबर देते हैं और मैं देख लेना पचास पेज लिखके आऊंगा पूरे पचास पेज लिखके आऊंगा तब बता कितने नंबर हो जाएंग तुम लोग मुझे पढ़ने भी दो मेरे पापा ने कहा है अगर मैं फेल हो गया ना तो मुझे साइकल रिपेरिंग की दुकान खुलवा देंगे फिर मैं सारी जिंदगी साइकल ही रिपेर करता रहे जाओंगा और मेरी जिंदगी धंड हो जाएगी चल अच्छा है तरह तुम फेल हो जाएगा तो भीख मागने का प्लान है का तेरा भील चीर करेंगा मुझे नहीं ला रहा है नहीं यार मेरे पापा ने बोला है अगर तुप पहले ही खेल होने की बात कर रहे हो पेपर से बहले कुछ शुबसुब बोलो तुम लोग यहां भagवास करने हो अब चुप करके अपना विवाइस करो वहना में सबको यहां से भगा दूंगा मेरे को पंढ दो ऐला पलस बीजिए स्केर इसक्रज एपी एपनी अपको ऑफ पलगों याद कर सब लोग अब ध्यान से सुन लोग थोड़ी देर के लिए हम इंजॉयमेंट करेंगे ताकि हमारा दिमाग फ्रेस हो जाए और हम दुबारा पूरे ध्यान से पढ़ सकें तो सब लोग दो मिंट के लिए किताब बंद करेंगे और एंजॉय करेंगे चलो मैं गाना पेले करता हूँ थोड़ा सब लोग इंजॉय करेंगे अरे तुम लोग यहां पर क्या कर रहे हैं रहे आरे अंकल हम लोगों का कल पाँचवी के बोर्ड का एक्जाम है अरे पांचवी का बोर्ड का इंजाम बहुत आसान है गिए तो जो खुद प्निष यारा दे चुका हूँ लेकिन अभी भी किलिर नहीं हुआ और जो ये कोच्चन है ना यह से भी पिछले बाद आए था तो यह जरूर आएगा और यह जो बड़ा वाला कोच्चन है ना ये तुम्हारी अगास से बाहर है तो इसको रहने दो पर पढ़ना इमति यह सुम्हारे वकास से बाहर हो यार मुझे नीन दा रही है मैं सोने जा यार नीन्द बहुत कीम्ती चीज है तब ही तो इसको सोना कहते हैं तो मुझे सोने दे अरे यार तूने वो कहावत नहीं सुनी जो सोवत है वो खोवत है जो जागत है वो पावत है तो चाही कि ना चाही अरे यार ये सब कहावत पुराने लोगों के लिए है मुझे नीन आ रही है मुझे सोना है अच्छा तुम लोग मेरी बात सुनो एक बार हम टीडियम खेल लेते हैं जिससे हमारा दिमाग पूरी त्रा एक्टिव हो जाएगा उसके बाद फिर हम पढ़ेंगे तो जल्दी से सब लोग अपना अपना मोबाइल निकालो और पबजी खोलो एक टीडियम खेलते हैं जल्दी से तीम मैच लेट्स गो अरे यार ये पिसल पिसल के माँ रहा है अरे इधर आ ओरे इधर कंटेनर पे है वो मार यार मार जल्पी उनलों कदस हो गया अब हमारा दूई है तो ठीक है अब हम पढ़ाई करें सबका दिमाग अक्टिव हो गया सबका दिमाग खुल गया है अरे यार ऐसा करते हैं एक चिकन डिनर कर लेते हैं जिससे हमारा दिमाग पूरी तरह से खुल जाएगा तो कैं बोलते हो दोस्तों ठीक है फिर एक चिकन डिनर only one उसके बार सब लोग पढ़ेंगे ठीक है बस एक चिकन डिनर करेंगे ओके ठीक है अरे मोनू राज्यू गोलू पप्पू समोखन तुम लोग सो रहे हो पेपर देने नहीं गये तुम लोग आज उठो रे उठो उठ जाओ तुम लोग तुम लोग तुम लोग तो बरबाद हो गये रे उठ जाओ अब तो उठ जाओ उठो रे उठो गूह हो ज़ल दिए प्रदेने चलना है वह बलाने आया है को अरे मैं पूछ ने आया हूँ कि तुमनों नुको प्रदेने क्यों नहीं आये टाइम कितना हो रहा है डेख सामके पांच बज रहे हैं तुम नों भांग खाय थे रात में जो सबरे उठ नहीं पाए और खाव स्विरा तरीका भांग है मैं तो बरबाद हो गया मैं तो बरबाद हो गया यार बरबाद झाल बरबाद हो गया झाल